हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope friends आप सब अच्छे होंगे और अपने अपने घर पे होंगे, सभी लोग खुश होंगे। फ्रेंड्स, आज हम आप सभी के लिए बहुत ही बढ़िया वीडियो लेकर आए हैं। फ्रेंड्स, ये देखिए हमने नारी का साग मंगाया है और हम इसको अच्छे से साफ़ कर रहे हैं। आप देखिए, ये सब्जी ऐसी होती है जो कि पानी में रहती है, ये तालाब में उगाई जाती है फ्रेंड्स, उगाई क्या जाती है फ्रेंड्स, ये तो अपने आप ही हो जाती है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रहती है। ये पूरी पानी में ही होती है और इसको हमने परसों लिया था और हमने रख दिया था, तो ये रात भर यूं ही रखी रही। तो देखिए इसकी पत्तियां सारी गल गई हैं, कुछ पत्तियां ऐसी हैं जो कि सही हैं। हमने बहुत सारा कचरा भी निकाल दिया है इसका। तो ये हमने इतनी हमारी सब्जी बनी बची है और ये सारा कचरा हमारा निकला है जो कि ख़राब है। तो हमने अच्छी अच्छी पत्तियां ली हैं, हरी हरी पत्तियां हमने तोड़ ली हैं और हम इसकी सब्जी बनाएंगे। ये सब्जी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रहती है। इसका सूखा सूखा साग बनाया जाता है, लोहे की कढ़ाई में इसकी सब्जी बनती है। तो इसको हमारे यहाँ इसको नारी का साग कहते हैं, करम्बुआ का साग कहते हैं। आपके यहाँ इसको क्या कहा जाता है मुझे मालूम नहीं है। तो अगर आपके यहाँ इस सब्जी को कुछ और कहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। फ्रेंड्स, ये हम लहसुन ले रहे हैं, तो हम इसको लहसुन और हरी मिर्च से इसको छौंकेंगे। इसमें प्याज नहीं पड़ता है तो हम इसमें प्याज नहीं डालेंगे। हम लहसुन को छोटा-छोटा टुकड़ा कर लेंगे, छोटे-छोटे पीस में हम काट लेंगे और ऐसे ही हम छोटे पीस में हरी मिर्च को भी काट लेंगे। हरी मिर्च से और हरी मिर्च और लहसुन से हम इसको तड़का लगाएंगे फ्रेंड्स। तो आप सभी लोग देखिए, ये हमने गैस को ऑन कर दिया है और हम लोहे की कढ़ाई में सब्जी बनाएंगे फ्रेंड्स। हमारे पास ये ही लोहे की कढ़ाई है जो थोड़ा वजन है और हमारे पास दूसरी भी एक लोहे की कढ़ाई है, वो बहुत हल्की है। उसमें अगर हम सब्जी बनाते हैं तो हमारी सब्जी पकती नहीं है, लेकिन नीचे से जल जाती है। तो इसलिए हम हल्की तले की कढ़ाई यूज़ नहीं कर रहे हैं। ये हमारा वजन तली का कढ़ाई है, तो हम इसी में सब्जी बना रहे हैं, तो हम इसी में छौंक रहे हैं। तो ये सब्जी पकने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं होता है। बस इसको थोड़ा सा काटना धुलना यही थोड़ा सा कठिन होता है और तो कुछ नहीं है, बहुत जल्दी पक जाती है। इसको पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत ज़्यादा इसमें पाँच से छः मिनट लगता है। तो इसको हमने छौंक दिया है। हमने नमक अभी नहीं डाला है क्योंकि ये हरी सब्जी है और ये पकने पे कम होती है। तो अब थोड़ा सा सूख गई है, तो अब हम इसमें नमक डाल देंगे। ऐसे अगर हम नमक डाल देते हैं पहले तो हमारा नमक ज़्यादा हो जाता है, तो इसलिए हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और हम इसको फिर से दो मिनट के लिए बंद कर देंगे और दो से एक मिनट हम इसको खुला यूँ ही पकाएँगे, गैस को बंद कर देंगे तो सब्ज़ी हमारी बनकर रेडी हो जाएगी। ये सब्ज़ी आप रोटी के साथ खाएँ, पराठा के साथ खाएँ, चावल के साथ खाएँ, आप किसी भी तरह से खाएँ, ये बहुत ही टेस्टी हो लगती है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, आज हमारे यहाँ बहुत बारिश हुई, आप देखिए कि हमारे यहाँ कितनी तेज़ से बारिश हो रही है। सुबह से मौसम तो ख़राब था, लग रहा था कि बारिश होगी, लेकिन आज तो बहुत तेज़ बारिश हो गई है। तो आज हमने छाता लेकर आपके लिए वीडियो शूट की है। देखिए आप, ये हमारे घर के पास का सीन है जहाँ की वीडियो हमने शूट की है। ये सामुदायिक केंद्र है और यहाँ पर हॉस्पिटल भी है। तो ये अभी सब गाड़ियाँ यहाँ पर खड़ी हुई हैं। तो बारिश की वजह से यहाँ पे बिल्कुल सन्नाटा है और सन्नाटे में हम आपके लिए वीडियो शूट कर रहे हैं। आप देखिए कि कितनी तेज़ बारिश हो रही है। बहुत ज़्यादा गर्मी भी पड़ रही थी फ्रेंड्स, तो थोड़ा सा मौसम ठंडा हो गया है, अच्छा लग रहा है क्योंकि बहुत उमस थी, रात में भी बहुत ज़्यादा उमस थी और सुबह सुबह करीब ये साढ़े नौ दस के बजे के करीब बारिश होने लगी है। बहुत तेज़ बारिश हो रही है और और देखिए हम आपको दिखा रहे हैं, हवा तो नहीं चल रही है लेकिन बारिश बहुत तेज़ हो रही है। तो ये हमारी छत का सीन है। आप देखिए हमने अपनी छत से भी आपके लिए वीडियो रिकॉर्ड करी है आपको दिखाने के लिए। आप लोग देख सकते हैं कितनी तेज़ बारिश हो रही है। तो ये हम छाता लगाए हुए हैं और आपके लिए वीडियो शूट कर रहे हैं फ्रेंड्स। तो आपने देख लिया हमारा एरिया कि हमारा एरिया कैसा है और बारिश हो रही है। बारिश होने की वजह से मौसम ठंडा हो गया है, अच्छा लग रहा है, ठंडा ठंडा लग रहा है और बच्चे बड़े खुश हैं। आज उन्होंने बारिश में भी थोड़ा सा भीग लिया है और आज वो कह रहे हैं मम्मी मान जाइए, मम्मी मान जाइए, हम केक बनाएंगे, मम्मी मान जाइए। तो मना रहे हैं बहुत ज़्यादा कि मम्मी मारे नहीं, मम्मी डांटे नहीं। और ये इतने छोटे बच्चे हैं, बताइए ये गैस पे केक बनाने की जिद कर रहे हैं। तो ठीक है, मैंने बोला है कि चलो ठीक है बना लो। और ये बिटिया और भैया दोनों ही केक बनाना चाह रहे हैं। ये देखिए हम थोड़ी देर के लिए लेट गए थे तो इन्होंने हमारे किचन में देखिए कितना फैला दिया है सामान, इधर से उधर कर दिया है। और अब ये मक्खन लगा रहे हैं कि मम्मी आप नाराज़ ना होइए, हम बनाने जा रहे हैं केक, हमें बना लेने दीजिए। और देखिए ये ओरियो बिस्किट लेकर आए हैं दुकान से, ओरियो लेके आए हैं, उसी ओरियो को तोड़ तोड़ के ये केक बनाएंगे। जाने कैसे केक बनाएंगे। ये ओरियो बिस्किट है, दो पैकेट बिस्किट लाए हैं बच्चे और ये ओरियो बिस्किट का केक बनाने जा रहे हैं। बड़े खुश हैं मन में कि हम आज ओरियो बिस्किट का केक बनाएंगे और खाएंगे।
तो मैंने कह दिया है कि चलो ठीक है, बना लो। तो ये बिटिया हमारी लगी हुई है, भैया भी बड़ा खुश है और ये दोनों केक बनाने जा रहे हैं। तो हमने बारिश होने के बाद जब धूप खूब अच्छे से निकल आई थी तब हमने कपड़े धुले थे और कपड़े धूप में फैला दिए थे तो हमारे सारे कपड़े सूख गए हैं। तो हम अब अपने कपड़े उतार लेंगे। फ्रेंड्स, बहुत तेज़ बारिश होने के बाद बहुत तेज़ धूप निकली थी और मैंने कपड़े तो सुबह आठ बजे के करीब धुल लिए थे और जब बारिश होने के बाद धूप खिल गई थी तब मैंने सारे कपड़े फैला दिए थे और सारे कपड़े हमारे अच्छे से सूख गए हैं। तो हम अपने सारे कपड़े उतार लेंगे और अच्छे से तह बनाकर रख देंगे। तो ये सारे हमारे तो रोज़ के काम रहते हैं, लेकिन कपड़ों की धुलाई तो हम तीसरे चौथे दिन ही करते हैं, रोज़ कपड़ों की धुलाई नहीं करते हैं क्योंकि मशीन से कपड़े धुलने रहते हैं तो एक दो कपड़े धोना तो बनता नहीं है। जब थोड़े ज़्यादा कपड़े होते हैं हम तभी धुलते हैं।
और ज़्यादा कपड़े हो, होने पर धुलाई करना आसान होता है। ऐसे एक एक दो दो कपड़े नहीं धुले जाते हैं तो इकट्ठे ही धोते हैं, दूसरे तीसरे दिन ही कपड़े हम धुलते हैं, रोज़ नहीं धुल पा धुल पाते हैं फ्रेंड्स। देखिए हमारे पौधे कितने बढ़िया हैं, कितने खिले खिले हैं। बारिश की वजह से इनमें और जान आ गई है, चमक आ गई है। तो ये हमने अपने सारे कपड़े उतार लिए हैं और उतारने के बाद हम इन सभी कपड़ों को अच्छे से तह बनाकर रख देंगे। शाम के पाँच बज गए हैं फ्रेंड्स, तो अभी शाम के काम भी अभी बहुत सारे रह गए हैं। अभी थोड़े से चाय नाश्ता के बर्तन भी हमारे रह गए हैं, तो अभी हम बर्तनों की धुलाई भी करेंगे। तो सबसे पहले हम इन कपड़ों को अच्छे से तह बनाकर रख देंगे और उसके बाद जो थोड़े बहुत बर्तन हमारे किचन में, हमारे सिंक में पड़े हुए हैं, तो अभी हम उनको भी धुल लेंगे। जब हमारे बर्तन धुल जाएंगे तब हम उसके बाद खाना बनाएंगे। तो पूरा दिन हमारा यूं ही काम करते करते निकल गया। हमने सिर्फ थोड़ी देर के लिए आराम किया था, तीस पैंतीस मिनट हम लेटे थे और इतने में बच्चों की आवाज़ें सुनाई पड़ी और हम उठ गए। ज़्यादा देर हम लेट भी नहीं पाए हैं, थोड़ी देर लेटे हैं और उसके बाद उठ के आए थे तो बच्चों में पड़ गए। और अब हम अपने सारे काम एक एक करके निपटा रहे हैं। सबसे पहले तो हम ये कपड़े रखेंगे, फिर बर्तनों की धुलाई करेंगे और फिर अपना खाना बनाना स्टार्ट कर देंगे, खाने की तैयारी करेंगे। तो मुझे तो लगता है कि ये काम तो सभी के साथ रहता है, इतना काम तो सभी के घर में रहता ही है, सभी लोग इतना काम करती होंगी। जैसे कि हमारे यहाँ है वैसे सभी के यहाँ बर्तन भी धुलने धुलने रहते हैं, खाना भी बनाना रहता है, कपड़े भी धुलने रहते हैं, सभी काम हर घर में होते हैं फ्रेंड्स। तो सभी लोग जानते होंगे कि हम लोगों को कितना टाइम मिल पाता है, कितना हम लोग की लाइफ बिज़ी रहती है। कुछ भी हो या कुछ ना हो, इतना काम तो हर घर में करना ही होता है। तो हमारे बर्तन जल्दी जल्दी से बर्तन हम अपने धुल लेंगे और धुलने के बाद हम फटाफट अपने खाने की तैयारी करेंगे। तो हमारा ब्लॉग आपको कैसा लगा, वीडियो आपको कैसी लगी, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पर हम नए हैं, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हम आपके लिए बढ़िया बढ़िया सी वीडियो लाते रहें, अच्छे अच्छे ब्लॉग हम आपके लिए बनाते रहें फ्रेंड्स। तो आप सभी लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और फ्रेंड्स, अगर आप लोग भजन, कीर्तन, संगीत, नकटा गीत, लोकगीत, शादी विवाह गीत सुनना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारे चैनल ज्ञान सरिता रोचक जानकारी को भी सब्सक्राइब करें। उस चैनल पे हम आपके लिए बहुत सुंदर सुंदर भजन कीर्तन, बन्नी बन्ना गीत, सोहर गीत अपलोड करते रहते हैं, तो आप सभी लोग वहां पर भी हमसे जुड़ें, हमारा सपोर्ट करें, क्योंकि फ्रेंड्स आपके सपोर्ट के बिना हम कुछ भी नहीं हैं। अगर आप लोगों का सपोर्ट नहीं होता, आप लोगों का सहयोग नहीं होता तो आज हम आगे नहीं बढ़ पाते। आप लोग हमें यूं ही सपोर्ट करते रहिए, हमारे चैनल पर आते जाते रहिए और अपना प्यार, अपना आशीर्वाद, अपना सपोर्ट हमें यूं ही देते रहिए ताकि हम आपके लिए और भी अच्छा काम कर सकें, आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियो अपलोड कर सकें। तो फ्रेंड्स सबसे बड़ी चीज़ है आप लोगों का सपोर्ट, तो आप अपना सपोर्ट हमारे साथ यूं ही बनाए रखिएगा फ्रेंड्स। और हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। तो बिटिया का केक इधर बन चुका है और उसने अपना केक फ्रिज में लगा दिया है, फ्रीजर में रख दिया है और वो आप लोगों को दिखाना चाह रही हैं, आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रही हैं कि उसने कैसा केक बनाया है। तो वो देखिए फ्रिज से अपना केक निकाल निकाल के चेक कर रही है और आप लोगों के साथ शेयर कर रही है कि उसका केक कैसे बना है, उसने उन दोनों ने मिलके कैसा केक बनाया है। तो आप लोग देखिए।